हेलो दोस्तों, मैं सूरज सर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Suraj Patel education में। दोस्तों, दो क्वेरी काफ़ी बिग क्वेरी है जो सभी स्टूडेंट ने पूछे थे, उस क्वेरी को मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। पहला क्वेरी ये था कि सर ATKT का फॉर्म हम कब फिल कर सकते हैं। दूसरा क्वेरी लोगों ने ये पूछा हुआ था कि सर इस बार का एग्ज़ाम कैसे होने वाला है, ऑनलाइन मोड होने वाला है या ऑफलाइन मोड होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को कंटिन्यूसली देखते रहिए। इस दोनों क्वेरी का हम सोल्यूशन इस वीडियो में देने वाले हैं आप लोगों को, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए कि उनको भी ये प्रॉब्लम से मुक्ति मिल सके। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली जो क्वेरी थी कि हम ATKT का फॉर्म कब फिल कर सकते हैं। दोस्तों, ATKT के फॉर्म फिलअप का डेट जा चुका है। mumbai university ने ATKT backlog student के KT के फॉर्म का डेट रिलीज़ किया हुआ था, लेकिन वो डेट जा चुका है। अब फिर से डेट रिलीज़ होने वाला है फेब मंथ के एंड एंड तक या तो मार्च मंथ के फर्स्ट वीक तक हो सकता है। तो इस रिलेटेड इंफॉर्मेशन जानने के लिए चैनल को अभी से Subscribe करके बाजू के बेल आइकन को ऑल पे करना ना भूलिए, बिकॉज इसी तरीके से लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहेंगे, ATKT के न्यूज़ आप लोगों तक आते रहेंगे। दूसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट दोस्तों ये है कि इस बार Exam Online मोड होने वाला है या ऑफलाइन होने वाला है। तो दोस्तों अभी तक तो इसको, इस पॉइंट को लेके कोई भी क्लियर बता नहीं सकता है, लेकिन न्यूज़ यही निकल के आ रही है कि इस बार Exam Offline मोड होने वाला है। लेकिन अगर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू लिया जाए तो मैं यही कहूँगा कि इस बार भी Exam Online मोड होना चाहिए, एमसीक्यूज़ बेस ही एग्ज़ाम होना चाहिए। लेकिन अब तक के हिसाब से जो न्यूज़ आ रही है वो ऑफलाइन की ही आ रही है। हमें वेट करना है कि mumbai university इसके रिलेटेड क्या न्यूज़, क्या अपडेट देता है। अपडेट जानने के लिए वही कहूँगा कि चैनल को Subscribe करके बाजू के बेल आइकन को दबा के ज़रूर रखिए, क्योंकि इसी तरीके से लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुँचते रहेंगे। और ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए, क्योंकि उनको भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिले, ठीक है। और आपने जो एग्ज़ाम के बारे में पूछा था, मैं अभी भी कहूँगा कि एग्ज़ाम होना चाहिए तो एमसीक्यूज़ बेस ही एग्ज़ाम होना चाहिए। तो फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू।